हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि intraday Stocks को चूज करते हुए आपको कौन-कौन से पैरामीटर्स का ध्यान रखना पड़ता है, आपको कौन सी ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस को देखना पड़ता है जिसके बेस पर आप जो intraday Stocks हैं उनको बाय या सेल कर सकते हैं, उनमें trading या investment कर सकते हैं। आई होप को आपको मेरी जो बाकी वीडियोज़ है पसंद आ रही होंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को कमेंट लाइक शेयर जरूर कीजिए, इससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम इस वीडियो को। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि intraday trading क्या है। इसमें मैं एक बिल्कुल एक ब्रीफ में आपको बताऊंगा कि intraday trading क्या होती है। इसके ऊपर मैं एक और नई वीडियो आने वाले सेशन में लेकर आऊंगा। तो चलिए intraday trading क्या होती है। बेसिकली intraday trading वैसे मैंने इसके बारे में थोड़ा बहुत बता रखा है कि एक ऐसी trading होती है जो सिर्फ एक दिन में ही की जाती है, यानी कि जब नौ बजकर पंद्रह मिनट पे मार्केट ओपन होती है, तीन बजकर तीस मिनट का पर जो मार्केट क्लोज हो जाती है, तो उसके बीच में ही ये trading की जाती है। एक दिन में ही, जिसको इंट्राडे कहा जाता है, उसी टाइम में आपने बाइंग और सेलिंग करनी होती है। तो इसके लिए आप डिलीवरी नहीं ले सकते। डिलीवरी का मतलब ये है कि आप साढ़े तीन बजे के बाद जो Stock आपने बाय या सेल किया हो आप उसको आगे नहीं लेकर जा सकते, तो आपको उसी दिन में आपको प्रॉफिट या लॉस है वो बुक कर कर जाना होता है। और इसके अलावा क्या होता है, ये जो दो मेथड से की जाती है intraday trading, पहली क्या होती है कि आप आपने सिंपल एक शेयर है उसको आपने बाय कर लिया नौ बजकर पंद्रह मिनट के बाद और सेल कर दिया तीन बज के तीस मिनट से पहले पहले। आपका कोई कंडीशन नहीं है कि आपने सिर्फ नौ बजकर पंद्रह मिनट पे ही बाय करना है, जब मर्जी कीजिए, नौ पंद्रह से बाद में और नौ तीस से पहले पहले आपको उसको बेच देना है। एक सिंपल सा सिनेरियो है, आपको कोई चीज बाय करनी है आप बाय कीजिए, तीन तीस से पहले उसको बेच दीजिए। लेकिन इसमें आपको एक और अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप पहले शेयर को सेल कर सकते हैं और बाद में उसको एक लोअर लेवल पर जाकर बाय कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, जैसे मान लीजिए रिलायंस है, रिलायंस का प्राइस जो अभी चल रहा है वो पच्चीस सौ रुपया चल रहा है, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है कि पच्चीस सौ अभी इसका जो प्राइस है ये काफी हाई है, ये आपको टेक्निकल्स जो chart होते हैं वहां पर पता लग जाता है। जब आप उसके ऊपर भी मैं बहुत जल्दी एक वीडियो लेकर आने वाला हूं, तो उसके ऊपर भी आपको जब आप वो वीडियो देखेंगे तो आपको कुछ चीजें काफी क्लियर हो जाएंगी। तो फिलहाल के लिए अभी हम एग्जांपल ले रहे हैं कि रिलायंस का प्राइस है पच्चीस सौ चल रहा है, आपको ये लग रहा है कि नहीं यार यहाँ से अब ये थोड़ा इसमें सेलिंग आ सकती है तो मैं इसको यहाँ से सेल कर देता हूँ। बेशक अभी आपके पास वो शेयर बाय नहीं कर रखा आपने, लेकिन इंट्राडे में आप पहले उसको सेल कर सकते हैं। अब आप क्या सोच रहे हैं कि ये जो Stock है ये मुझे लग रहा है चौबीस सौ पचानवे, चौबीस सौ नब्बे या चौबीस सौ सतानवे, अठानवे कहीं पे भी, ठीक है, वहां पर जा सकता है। तो इतना मेरा टारगेट है। मान लीजिए आपका जो टारगेट चौबीस सौ नब्बे का है, तो आपने क्या किया, पच्चीस सौ पे उस Stock को सेल कर दिया, ठीक है। जैसे जैसे वो नीचे जाएगा आपका प्रॉफिट बन रहा है। जब वो चौबीस सौ नब्बे पे आया तब आपने उसको बाय कर लिया। तो इससे क्या हुआ, ये उल्टी गेम घूम जाती है कि आपने पहले इस Stock को सेल कर दिया, उसके बाद बाय कर दिया, उसके बाद जो दस पॉइंट का हुआ वो आपका प्रॉफिट हो गया। तो अल्टीमेटली तो अगर हम टेक्निकली सोचें तो आपने चौबीस सौ नब्बे पे उसको बाय किया है और पच्चीस सौ पे आपने उसको सेल कर दिया है। तो intraday trading में आप बाय और सेल भी कर सकते हैं, सेल और बाय भी कर सकते हैं। और इसके अलावा जब आप Intraday Stock Trading करते हैं तो इसमें जो आपको काफ़ी सारी चीज़ें पहले ध्यान में रखनी पड़ती है, आपको प्री डे एक प्लानिंग करनी पड़ती है, आपको जो सारी की सारी अपनी पोजीशंस है वो स्क्वेयर ऑफ करनी पड़ती है साढ़े तीन बजे से पहले पहले। तो इसलिए ये जो स्टॉक्स होते हैं क्रूशियल होते हैं क्योंकि इसमें आपको मूवमेंट चाहिए कि मूवमेंट दे रहा है स्टॉक नहीं दे रहा, तो इन चीज़ों का भी ख्याल रखना पड़ता है। तो चलिए देख, देख लेते हैं कौन कौन से एस्पेक्ट्स हैं जिनको हमने अपने माइंड में रखना होता है, कौन सी थिंग्स है जिसको हमने कंसिडर करना है। पहले लिक्विडिटी। देखिए लिक्विडिटी क्या होती है। लिक्विडिटी होती है कि उस स्टॉक में कितने ज्यादा बायर्स हैं, कितने ज्यादा सेलर हैं। जिस स्टॉक में जितने ज्यादा बायर्स, जितने ज्यादा सेलर, सेलर्स होते हैं, उतनी ज्यादा उसकी लिक्विडिटी होती है। इसके अलावा सबसे बढ़िया इसका जो एस्पेक्ट ये है कि इसमें वो लार्ज वॉल्यूम्स होती है। वॉल्यूम्स का कि मतलब एक टाइम पे उस स्टॉक को कितने लोग बाय करने के लिए आ रहे हैं, कितने सेल करने के लिए आ रहे हैं, तो वॉल्यूम्स जितनी ज्यादा वॉल्यूम्स होगी उतनी ज्यादा उस स्टॉक में लिक्विडिटी होगी और उतना ज्यादा उसका जो प्राइस है ऊपर नीचे होगा। तो ये एक अच्छा, एक दिन के लिए trading करने के लिए काफी अच्छा बेस्ट ऑप्शन होता है। इसके अलावा जब आपने कोई हाईली लिक्विडिटी जो स्टॉक्स हैं उनको चूज करना होता है तो आपको ये ध्यान में रखना होता है कि वो डिफरेंट प्राइस लेवल्स पे हो। मतलब अगर कोई स्टॉक 225 पे चल रहा है तो उसको 226 पे भी लेने वाला हो, 27 पे भी लेने वाला हो, या अगर आपने सेल करना है 224 पे भी हो, 224.50 पे भी हो, तो आपको वो प्राइस है वहां से पता लग जाएंगे कि आप इस स्टॉक में जगह जगह पर बायर्स और सेलर्स बैठे हैं। तो अगर आप कोई ऑर्डर लगाते हैं तो मान लीजिए आपका 224 पे आपने बाई किया, 230 पे बेचना है, तो आपको पता हो कि 230 पे भी मेरा स्टॉक है वो आराम से बिक जाएगा जब प्राइस वहां पे जाएगा। और इसके अलावा यहां पर क्या होता है, ये जो स्टॉक्स होते हैं जो हाई लिक्विडिटी स्टॉक होते हैं, जब ये लो प्राइस पे आ जाते हैं तो यहां पर एकदम बाइंग आ सकती है, क्योंकि जो भी स्टॉक्स का काम है सिर्फ बाइंग और सेलिंग के ऊपर ही डिपेंड है। सारी मार्केट, स्टॉक मार्केट बाय और सेल पे डिपेंड है। जब भी स्टॉक काफी नीचे आया था तो ऑफकोर्स वहां पे बायर्स होंगे बहुत ज्यादा कि हम इसको खरीद लेते हैं। जब बहुत ज्यादा ऊपर स्टॉक चलाएगा वहां पे बहुत ज्यादा सेलर्स होंगे। तो लिक्विडिटी यही चीज होती है कि जब आपको एक टेक्निकल chart पर अगर आपको पता लगे कि काफी ऊपर चला गया है तो वहां पर आप एक सेल बना सकते हैं। जब बहुत नीचे आ जाए तो आप वहां पर एक बाइंग बना सकते हैं। तो ये एक सिनेरियो है जो आपको टेक्निकल चार्ट्स पे पता लग जाता है। तो इसलिए आपको लिक्विडिटी स्टॉक्स में इसलिए काम करना चाहिए क्योंकि ये काफी तेज मूवमेंट देते हैं। इसके अलावा volatility, volatility medium to high volatility भी सेम वही चीज है कि जब भी जो डे, डे के प्रॉफिट्स होते हैं ना, जो डे ट्रेडर्स होते हैं, डे ट्रेडर्स intraday ट्रेडर्स को ही कहा जाता है, वो क्या करते हैं, उन्होंने बहुत ही जल्दी जल्दी उन्होंने एक, एक सिनेरियो होता है उनका कि हमने बहुत जल्दी इसमें एंट्री करनी है टाइम पे और बहुत जल्दी निकल जाना है, क्योंकि इंट्राडे में स्टॉक्स हैं वो बहुत जल्दी ऊपर नीचे होते हैं जो हाई वोलेटिलिटी वाले स्टॉक्स होते हैं। तो इसमें आपको ये बेनिफिट हो जाता है कि आपने जो आपने एक्सपेक्टेशंस रखी हैं कि ये प्राइस इतना मूव करेगा, इतना डाउन जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंगली आपका जो ट्रेड है वो बन जाता है। कई बार क्या होता है आपको लॉस भी लेना पड़ जाता है क्योंकि जो आपके एक्सपेक्टेशंस है उसके अगेंस्ट जो है स्टॉक चला जाता है, आपको लग रहा है कि ऊपर जाएगा, लेकिन कई बार ऐसा नहीं होता, वो नीचे चला जाता है, तो इससे आपको लॉस भी हो सकता है। और अगर जो प्राइस है वो वॉलेटाइल काफ़ी ज़्यादा है और जो आ, उसमें क्या होता है, देखिए जितना ज़्यादा स्टॉक वॉलेटाइल होगा उसमें उतने ज़्यादा ही इंट्राडे ऑर्डर्स आएंगे, ठीक है। जितने ज़्यादा इंट्राडे ऑर्डर्स आएंगे उतना आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपके फेवरेबल में है तो आपको अच्छी मूवमेंट मिल जाएगी, अगर आपके अगेंस्ट चल रहा है तो आपको लॉस हो जाएगा। तो ये सभी चीजें आपको कंसीडर करनी पड़ती हैं।
इसके अलावा एक रूल नहीं है कि आपने उसमें से कितना पैसा कमाना है। मोस्टली तीन से पाँच परसेंट भी अगर आपको एक Stock में मिल जा रहा है तो एक काफ़ी इनफ है। ये आपके risk रिवार्ड के अगेंस्ट होता है कि आपने कितना risk लेना है, कितना रिवार्ड लेना है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप इन स्टॉक्स में भी जो trading है वो कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें मार्केट ट्रेंड क्या चल रहा है। देखिए stock market purely economics, political, social और अदर फैक्टर्स के ऊपर ये डिपेंड करती है। अगर मान लीजिए कोई सरकार है, इलेक्शन है, इलेक्शन में बीजेपी हार गई क्योंकि वो भी सेंटर में है, तो आपकी जो मार्केट है वो गिर सकती है। सोशली अगर कोई आपकी आ, कोई बैंक ने रेपो रेट बढ़ा दिया तो मार्केट गिर सकती है या कम हो ऊपर जा सकती है, नीचे से, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। तो इन चीज़ों को भी आपने जब आप Stock Market में काम कर रहे हैं, intraday trading कर रहे हैं, तो आपको day by day by day आपको न्यूज़ के साथ भी अलर्ट रहना पड़ता है, क्योंकि कोई अलर्ट मान लीजिए कहीं आ, कोई जंग छिड़ गई तो वार सिचुएशन आ गई तो उसके अकॉर्डिंग भी जो मार्केट है वो गिर जाएगी क्योंकि लोग काफी सारा सेल करने लग जाएंगे। तो इन चीजों को भी आपको ध्यान में रखना होता है। इसमें क्या होता है, इसमें Stock पॉजिटिव भी जा सकते हैं, नेगेटिव भी जा सकते हैं, क्योंकि कोई पता नहीं कि न्यूज़ कैसी है कि क्या अगर फेवरेबल न्यूज़ है तो ऊपर जाएगी, अगर नेगेटिव न्यूज़ है तो वो मार्केट नीचे गिर सकती है। इसके अलावा अगर आपने जब भी Stock Market में कोई राइज आ रहा है तो ऑफकोर्स वो जो राइज है वो हमेशा स्टेबल नहीं रहेगा, आपको राइज भी देखना पड़ेगा, आपको फॉल भी देखना पड़ेगा। इसके अलावा जो कोरिलेशन आप माइंड में हमेशा बनाकर रखना चाहिए आपको कि आप जब भी आ, किसी intraday trading कर रहे हैं तो आपको हमेशा दिमाग में एक चीज रखनी है कि आपने जो सोचा है वो नहीं होगा, कि हमेशा वो नहीं होगा। अगर आपके लेवल ठीक है, अगर सब कुछ ठीक है तो आपको वो टारगेट अचीव कर सकते हैं, लेकिन एकदम से पीछे से कोई न्यूज आ जाती है, कुछ हो जाता है तो आपको उसमें लॉस भी हो सकता है। तो मार्केट ट्रेंड्स को भी आपने थोड़ा फॉलो करके रखना होता है। और इसके अलावा मूवमेंट ऑफ Stock, स्टॉक्स में मूवमेंट कैसी है, उनकी स्पीड कैसी है, कि क्या ये स्पीड जो स्टॉक्स हैं वे काफी अच्छे से ऊपर नीचे जो रहे हैं, इनके जो सप्लाई है, डिमांड है काफी अच्छी है। अगर ऐसे स्टॉक्स आपको मिल रहे हैं तो उनमें भी आप एक अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, उसमें आप trading कर सकते हैं। इससे क्या होता है, इससे आपको स्ट्रेंथ पता लग जाती है कि ये Stock कितना ऊपर जाएगा, कितना डाउन जाएगा। Support and Resistance जो होता है कि एक लेवल ऐसा आपको दिख जाता है chart पर कि जहां पर बहुत ज्यादा सेलिंग आ रही है, एक पॉइंट आपको दिख जाता है जहां पर बहुत ज्यादा बाइंग आ रही है, तो उस मूवमेंट को भी आप प्ले कर सकते हैं। वही बात है कि अगर जो प्राइस है उसमें अगर मूवमेंट हो रही है, स्ट्रेंथ है उसमें मूवमेंट हो रही है, तो इनको हम मोमेंटम स्टॉक्स कहते हैं। तो कई स्टॉक्स ऐसे होते हैं जो बहुत ज्यादा ऊपर चले जाते हैं क्योंकि अच्छा ब्रेकआउट हो गया, ये ब्रेकआउट वगैरह क्या होते हैं सारा कुछ मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा, मैं टेक्निकल वीडियो, उसके ऊपर आप मैं आपको हर एक चीज बताऊंगा। तो ये चीजें होती हैं कि <clears throat> आपने जिस साइड का सिनेरियो सोचा है, अप ट्रेंड का सोचा है तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट दीजिएगा, डाउन ट्रेंड का सोचा है तो आपको एक तो भी एक अच्छा प्रॉफिट देगा। अगर आपने जिस लेवल की तरफ सोचा है, जिस डायरेक्शन की तरफ सोचा है, उस टाइप उस तरफ जा रहा है वो मूवमेंट, तो आप प्रॉफिट में हैं। अगर उसके अगेंस्ट आ गया तो आप स्टॉप लॉस लगाकर अपना जो लॉस है वो बुक कर सकते हैं। तो आपको मूवमेंट भी चाहिए उन स्टॉक्स में, क्योंकि अगर आप उस स्टॉक्स में मूवमेंट ही नहीं है, उसमें बाइंग नहीं हो रही, सेलिंग नहीं हो रही, तो आपको इंट्राडे करने का कोई बेनिफिट ही नहीं है, क्योंकि आपको कोई आ, कुछ पैसा ही नहीं मिलेगा, तो वो वहीं पर रुका रहेगा, सारा दिन आप बैठे रहेंगे और एट the end आप शायद लॉस में ही निकलेंगे।
इसके अलावा सेक्टर ट्रेंड्स, देखिए सेक्टर जो होते हैं बहुत सारे सेक्टर्स हैं, जैसे टेक्नोलॉजी सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर है, pharmaceutical, automobile, oil gas, FMCG sector है, काफ़ी सारे सेक्टर्स हैं। तो आपने जब भी Stock सेलेक्ट करने हैं आप हमेशा अलग अलग सेक्टर के कुछ एक दो स्टॉक्स को सिलेक्ट कीजिए और उनके ऊपर काम कीजिए। सबसे बढ़िया यही परफॉर्मेंस होती है। अब सबसे पहले आपने ये चीज़ देखना कि कौन से सेक्टर हैं जो भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो उन सेक्टर्स के जो स्टॉक्स हैं आपको चूज करने चाहिए। अगर आपने कोई अच्छा सेक्टर या सेक्टर्स आइडेंटिफाई कर लिए हैं काफी महीनों से और वो ब्रेकआउट के लिए तैयार है, ब्रेकआउट के मतलब एक रेंज है, support है, Resistance है, काफी टाइम से एक स्टॉक है 900 से 850 के बीच में काम कर रहा है, लेकिन आज वो 900 से ऊपर चला गया, तो काफी अच्छी प्रोबेबिलिटी होती है अब ये 900 से 950 की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे स्टॉक्स आपको ढूंढने हैं कि जहां पर आपको ये बेनिफिट मिल सके। अब ऑल्सो देखिए, जैसे अगर आपने कोई स्टॉक आइडेंटिफाई कर लिया है, आपने सेक्टर आइडेंटिफाई कर लिया है, लेकिन क्या हुआ आपने वो उसमें ट्रेड करना मिस कर दिया। आपको था कि यहाँ पर ब्रेकआउट होगा, लेकिन वो ब्रेकआउट हो चुका, लेकिन आप उसको स्टॉक में ट्रेड नहीं कर पाए तो वो आगे निकल गया। तो अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप उसका पीयर, पीयर मतलब कि उसका कॉम्पिटिटर देख सकते हैं। जैसे फार्मास्यूटिकल है, मान लीजिए फार्मास्यूटिकल सेक्टर में एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, अब यहाँ पर काफी अच्छी बाइंग आ रही है, तो आपने सिप्ला सोच रखा था कि आपने सिप्ला को बाय करना है इस ब्रेकआउट के बाद, मान लीजिए 900 के ऊपर आपने इसको बाय करना था, लेकिन वो ब्रेकआउट हो गया और आप उसमें ट्रेड नहीं कर पाए, तो आप सन फार्मा में चले जाइए, सन फार्मा का एक chart लगाइए, वहां पर देख लीजिए कि ये सेम सेक्टर है, इस सेक्टर में काफी अच्छा बाइंग आ रही है, तो हो सकता है इसमें भी बाइंग आए, तो उसके ब्रेकआउट का इंतजार कीजिए, उसमें ब्रेकआउट होता है तो उसमें एंट्री ले लीजिए। तो आपको सेक्टर वाइज ट्रेंड एनालाइज करना है, उनके पीयर्स के ऊपर ध्यान रखना है। तो जब भी आपको मौका मिले तो आपको वो जो ट्रेंड है उसको फॉलो करके आपने trading कर लेनी है। और इसके अलावा एंड में आता है टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर मैं एक बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाने वाला हूं, जिसमें आपको बेसिकली पता लगेगा कि हम trading कैसे करते हैं, investment कर, कैसे करते हैं, क्योंकि stock market is all about technicals. अगर आपको trader बनना है तो आपको टेक्निकल्स आने बहुत जरूरी हैं। इसमें बहुत सारी स्ट्रेटेजीज होती हैं, ब्रेकआउट होता है, ब्रेकडाउन होता है, इसके अलावा काफी सारे chart पैटर्न्स होते हैं, बुलिश रेक्टेंगल, बेरिश रेक्टेंगल, बहुत सारी चीजें होती हैं। इन चीजों के ऊपर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, support resistance वगैरह। इसमें क्या होता है, इसके ऊपर जैसे मैंने आप अगर नीचे फोटो देख रहे होंगे, इसमें ये कुछ चार्ट्स बने हुए हैं, कुछ रेड और ग्रीन कलर की कुछ कैंडल्स बनी हुई हैं, तो इन सभी चीज़ों को कंसीडर करके देखा जाता है कि क्या बन रहा है, स्टॉक में बाइंग आ रही है, सेलिंग आ रही है, तो इन चीज़ों के ऊपर आप ध्यान रखकर भी एक trading कर सकते हैं। और जैसे गैप्स होते हैं कि मान लीजिए कल को जो वो स्टॉक था नौ सौ, नौ सौ पाँच पे बंद हुआ, लेकिन सुबह होते ही आज जब नया दिन आया तो वो 920 पे खुल गया, तो वो जो गैप है 15 पॉइंट्स का, क्या वो कवर होगा या उसके ऊपर चला जाएगा, ये सब चीजें आपको chart के ऊपर पता लग जाती हैं। तो ऑफकोर्स आपका जो ब्रेकआउट है या जो भी आपकी चीजें हैं जो आप स्टॉक में trading में करेंगे वो आपको support and resistance से पता लग जाएगी, आपको टेक्निकल chart से पता लग जाएगा। तो ये सब चीजें भी आपकी trading के लिए कंसिडर कर सकते हैं। तो इसके अलावा हम ये जो वीडियो है टेक्निकल वीडियो, अगली जो वीडियो है वो टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर ही होगी, जिसमें आपको काफी अच्छे से मैं बताऊंगा कि टेक्निकल एनालिसिस कैसे करते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।
मेरी जो वीडियोस हैं अगर आपको पसंद आ रही है उनको कमेंट लाइक शेयर जरूर कीजिए। आपके लिए काफ़ी सारी वीडियोस मैंने तैयार कर रखी हैं और आपको डे बाय डे जो वीडियोस आपको मिलते रहेंगी, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।